अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम अक्सर अधिकारों की चर्चा करते हैं। एक लोकतंत्रात्मक गणराज्य के सदस्य होने के नाते हमें समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, वोट देने का अधिकार, चुनाव लड़ने का अधिकार और अपनी राजनीतिक पार्टियाँ बनाने का अधिकार है। इन अधिकारों के अलावा भी हम विभिन्न प्रकार के अधिकारों की मांग करते हैं, जैसे शुद्ध वायु का अधिकार, स्वच्छ पेयजल का अधिकार और भोजन का अधिकार। इन राजनैतिक, नागरिक एवं सामाजिक अधिकारों के अलावा कुछ व्यक्तिगत अधिकार भी होते हैं, जैसे अपने करियर चयन का अधिकार, सार्वजनिक स्थानों पर बेरोक टोक घूमने का अधिकार और अपने भावों की अभिव्यक्ति करने का अधिकार। और इन अधिकारों पर न केवल वयस्क मनुष्य का, बल्कि गर्भस्थ शिशु, बच्चों और कभी-कभी तो कुछ अधिकार पशुओं को भी प्राप्त होते हैं। तो आइए इस अध्याय में हम जानेंगे कि अधिकार क्या है, अधिकार की आवश्यकता क्यों है, जो ये अधिकार आज हमें प्राप्त हैं, क्या हम अपने इतिहास में जाएं तो वो हमें प्राप्त थे अथवा नहीं और किस प्रकार प्राप्त हुए, उस ऐतिहासिक घटनाओं का वर्णन भी हम करेंगे। इसके अलावा भारत के संविधान में कुल छह मूलभूत अधिकारों की विस्तृत चर्चा करेंगे और साथ-साथ जो इन अधिकारों को संरक्षण देने वाली संस्थाएं हैं, जैसे न्यायालय, मानव अधिकार आयोग और इसके साथ-साथ बाल अधिकार आयोग, जन सूचना का अधिकार आयोग इत्यादि पर भी बात करेंगे। चलिए बच्चों, जानते हैं कि अधिकार क्या होते हैं। अधिकार वे सामाजिक दावे हैं जो व्यक्ति को आत्म प्राप्ति करने तथा अपने व्यक्तित्व के विकास करने में सहायता करते हैं। अब बात आती है कि इन अधिकारों की आवश्यकता क्यों है। तो बच्चों, इसे एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए कोई एक पंछी है और उसे किसी पिंजरे में बंद कर दिया जाए, कैद कर दिया जाए, तो उसके साथ क्या होगा? उस, उसकी स्वतंत्रता छिन जाएगी, उस पर बंदिशें लग जाएगी, वह ऊंचे आसमान में उड़ नहीं पाएगा, वह अपने मनमाफिक किसी भी पेड़ पर घोंसला नहीं बना पाएगा, वह अपने मनमाफिक दाना तक नहीं चुग पाएगा और तो और अपने जैसे अन्य पंछियों के साथ बैठकर चहचहा भी नहीं पाएगा।
उसका जीवन और मृत्यु भी उसके कैद करने वाले व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर होगा। कुल मिला के उस पंछी का जीवन सिर्फ उस चार दीवारी में कैद होकर रह जाएगा और वह अपनी मौलिकता भी खो देगा। तो ठीक ऐसे ही जब किसी व्यक्ति के अधिकार का हनन होता है, उसकी स्वतंत्रता छीन ली जाती है, तब उस व्यक्ति का सामाजिक, मानसिक, शारीरिक, बौद्धिक विकास रुक जाता है और वह उसके व्यक्तित्व के विभिन्न पक्षों का ठीक से विकास नहीं हो पाता है। इसके साथ साथ अधिकार जो होते हैं वो किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता और स्वाधीनता को संरक्षित करने का कार्य करते हैं। बच्चों, अगला पॉइंट है, अधिकार के बिना व्यक्ति का जीवन जो है वो संघर्ष में गुजरता है और इसके साथ साथ अधिकार के बिना कमजोर वर्ग के लोगों का शोषण होने लगता है। अतः अधिकार उन कमजोर वर्ग के लोगों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। तो आप इन आवश्यकताओं के बिंदुओं को नोट करके रखेंगे बच्चों। चलिए अब हम इसके बाद जो हमारा अगला पॉइंट है उस पर आते हैं कि अधिकार के बिना जीवन कैसा था और दास प्रथा क्या थी। बच्चों, जो मानव समाज है उसमें विभिन्न प्रकार की कुप्रथाएं पहले भी प्रचलित थी और आज भी कुछ हद तक प्रचलित हैं, जैसे कि सती प्रथा, बलि प्रथा और जाति प्रथा। लेकिन इन सब कुप्रथाओं में सबसे भयावह जो था वह था दास प्रथा। जो मनुष्य है उसका अन्य मनुष्यों के द्वारा ही उत्पीड़न किया जाता था। शोषण की पराकाष्ठा का नाम था दास प्रथा। नौकर से भी बदतर हालत दासों की होती थी, क्योंकि नौकर को तो फिर भी काम के बदले वेतन दिया जाता था, लेकिन इन दासों की स्थिति तो ऐसी थी कि उन्हें सिर्फ दो टाइम भोजन ही मिलता था, वो भी जितने में वो जिंदा रह सके, और उन मनमाफिक काम करवाया जाता था। बैलों और गायों और पशुओं के भांति उनसे दिन रात काम करवाया जाता था और मना करने पर उन्हें कोड़ों से भी पिटवाया जाता था। तो अमानवीयता की हद तक ये दास प्रथा प्रचलित थी। तो चलते हैं हम अफ्रीका, अमेरिका और एशिया की ओर। यूरोप और अमेरिका के लोग अफ्रीकी और एशियाई देशों के लोगों को दास बनाकर काम करवाते थे।
दासों का व्यापार सत्रहवीं सदी में एशियाई और अफ्रीकी देशों में जोरों से चल रहा था। इसमें प्रमुख रूप से स्पेन, पुर्तगाल, इंग्लैंड और फ्रांस आदि देश शामिल थे। उदाहरण के लिए फ्रांसीसी सौदागर बॉम्बे या नानते बंदरगाहों से अफ्रीका तट पर जहाज़ ले जाते थे तथा वहाँ के स्थानीय सरदारों से अफ्रीकी दास को खरीदते थे। इसके पश्चात दासों को किन्हीं वस्तुओं की भांति बोली लगती थी और पशुओं की भांति कद गाठी देखकर उनकी कीमत लगाई जाती थी। जब सौदा हो जाता था तब ये फ्रांसीसी नाविक जो होते थे, इन दासों को दाग कर तथा उन पर हथकड़ियाँ डालकर अटलांटिक महासागर के पार कैरिबियाई देशों तक तीन महीने की लंबी समुद्र यात्रा हेतु जहाज़ में ठूस दिया जाता था। वहाँ उन्हें अमेरिका के बागान मालिक खरीदते थे। इस लंबी यात्रा के दौरान दासों को तरह तरह के कष्टों का सामना करना पड़ता था। उन्हें समय पर भोजन पानी भी नहीं मिलता था, वो बीमार पड़ जाते थे और कई तो यात्रा के दौरान ही दम तोड़ देते थे। ये यात्रा ठीक वैसे ही होती थी जैसे ढेर सारे पशुओं को किसी गाड़ी में भर दिया गया हो और उसके बाद उन्हें मंडियों पर बेचने ले जाया जा रहा हो। मनुष्य बुद्धिजीवी है, पशुओं से अलग है, लेकिन मनुष्य होकर ही अन्य मनुष्यों को पशुओं की भांति व्यवहार करना कहाँ तक उचित है। तो बच्चों, ये स्थिति थी दासों की। उन्हें किसी प्रकार की कोई स्वतंत्रता नहीं थी, न उन्हें खाने की स्वतंत्रता थी, न उन्हें जीने की स्वतंत्रता थी और उनका शोषण इस हद तक हो रहा था, फिर भी वो अपने दुख को, अपने कष्ट को किसी से नहीं बता सकते थे और न्याय नहीं पा सकते थे। अभी मैंने आपको दासों के बारे में बताया। तो बच्चों, जो यूरोपीय और अमेरिकी देश थे, इन दासों की वजह से ही समृद्ध और आर्थिक रूप से शक्तिशाली बने। इन दासों की वजह से ही वहाँ नील, चीनी और कॉफ़ी की बढ़ती मांग को पूरा करना मुमकिन हुआ। फ्रांस के बोंदे और नानते जैसे बंदरगाह दास व्यापार के कारण ही समृद्ध नगर बने। ये जो दास प्रथा थी हमारे भारत में भी प्रचलित थी। अधिकतर जो निम्न वर्ग के किसान होते थे, भूमिहीन मजदूर होते थे, दलित श्रेणी के लोग होते थे, उनको गुलाम बनवाकर काम कराया जाता था। और इसके अलावा यदि वो काम नहीं करते थे तो उन्हें कोड़े मरवाए जाते थे, उनसे बेगारी करवाई जाती थी। बेगारी का अर्थ है बिना पैसे दिए काम करवाना। और इस दास प्रथा से महिलाएँ भी पीड़ित थी। तो जब ये सब कुछ चल ही रहा था, उसके बाद सन सत्रह सौ नवासी में कुछ ऐसी घटना होती है जिससे इन दासों को स्वतंत्रता प्राप्त हुई। हम बात करते हैं फ्रांसीसी क्रांति की। जो फ्रांस की क्रांति थी, वह अधिकारों के अवधारणा को सफलतापूर्वक उभार कर विश्व पटल पर ले आई और दासों की स्वतंत्रता के लिए नींव का पत्थर यह क्रांति हुई। तो चलिए अब हमारा नया टॉपिक आता है फ्रांसीसी क्रांति। फ्रांसीसी क्रांति क्या है? बच्चों, क्रांति का मतलब क्या होता है, आप क्या समझते हैं इससे? क्रांति का अर्थ होता है बदलाव या परिवर्तन। जब किसी कार्य के कारण किसी अन्य के जीवन में बदलाव उत्पन्न होता है, तब हम उसे कहते हैं कि क्रांति हुई है। बच्चों, फ्रांसीसी क्रांति की घटना को मैं विस्तार से समझाती हूँ। सन 1774 में बुर्बों राजवंश का लुई सिक्सटीन फ्रांस की राजगद्दी पर बैठा। उस समय उसकी उम्र महज 20 वर्ष ही थी और जब उसका राज्यारोहण हुआ तब फ्रांस का राज्यकोष पूरी तरीके से खाली था। विभिन्न युद्धों और महल की शानो शौकत के कारण उस पर 10 अरब लिब्रे का कर्ज भी था। अब ये जो लिब्रे है उस समय की फ्रांस की करेंसी थी। जैसे हमारे भारत में रुपया करेंसी है, वैसे ही फ्रांस की करेंसी उस ज़माने में लिब्रे थी। तो बच्चों, जब ये स्थिति उत्पन्न हुई तो सम्राट के ऊपर टैक्स बढ़ाने का दबाव बना ताकि राजकोष को भरा जा सके। और जब फ्रांस की उस समय की सामाजिक स्थिति की बात करें तो जो फ्रांस था वो तीन एस्टेट्स से बना हुआ था। प्रथम एस्टेट जिसमें पादरी वर्ग या धार्मिक लोग आते थे। सेकंड एस्टेट जो था उस पर कुलीन या राजा के संबंधी आते थे और जो थर्ड एस्टेट था उस पर विभिन्न व्यवसायी, कारीगर, वकील, कर्मचारी, भूमिहीन मजदूर, किसान इत्यादि आते थे। प्रथम और द्वितीय एस्टेट द्वारा टैक्स पे नहीं किया जाता था, केवल तीसरे एस्टेट के लोगों द्वारा ही टैक्स पे किया जाता था। ये तीसरे एस्टेट के लोग पादरियों को, प्रशासन को टाइल नामक कर देते थे, अर्थात इन तीसरे एस्टेट के लोगों पर दोहरे कर की मार पड़ती थी। एक वो पादरियों को भी देते थे और दूसरा प्रशासन को भी कर देते थे। उन कर का नाम टाइद और टाइल है। ये इम्पोर्टेंट है बच्चों, आप इस नाम को नोट करके रखेंगे। फिर इसके बाद ये हुआ कि जब राजकोष खाली था और राजा पर टैक्स बढ़ाने का दबाव था तो उसने एक बैठक बुलाई। बैठक इसलिए बुलाई क्योंकि बिना चूँकि सम्राट अपनी मर्ज़ी से टैक्स नहीं बढ़ा सकता था, इसलिए कर कर बढ़ाने से पहले एस्टेट जनरल की बैठक बुलानी होती थी। एस्टेट जनरल की बैठक में तीनों वर्गों का प्रतिनिधित्व होता था। पादरी वर्ग के 300 तथा कुलीन वर्ग के 300 और जो थर्ड स्टेट के लोग थे, उनमें कुल 600 प्रतिनिधि आए। अब प्रत्येक वर्ग को केवल एक मत देने का अधिकार था, अर्थात फ़र्स्ट स्टेट से एक मत, सेकंड स्टेट से भी एक मत और थर्ड स्टेट से भी एक मत आना था। किंतु जो थर्ड स्टेट के लोग थे, उसमें पढ़े लिखे और उच्च व्यावसायिक लोग आए हुए थे, वो अपने अधिकारों के प्रति सचेत थे। अतः उन्होंने मांग रखी कि प्रत्येक वर्ग के प्रत्येक सदस्य से मत लिया जाए। अतः राजा ने उनकी इस मांग को अस्वीकृत कर दिया, जिसके कारण उन्होंने विरोध जताया और वो बैठक छोड़कर बाहर निकल गए। अब राज्य में विद्रोह मच गया। इसी बीच ऐसा हुआ कि फ्रांस में अकाल भी पड़ गया। तो चूँकि राजकोष भी खाली था, अकाल भी पड़ गया और इसके साथ साथ फ्रांस में जनसंख्या भी तेज़ी से बढ़ गई। तो इसके कारण जो जनता थी वहाँ की, वहाँ असंतोष और आक्रोश का माहौल था। फ्रांस के जो राजा थे लुई सिक्सटीन, वो इसे संभाल पाने में मुश्किल अनुभव कर रहे थे। और कुछ जो थर्ड स्टेट के जो नेता थे, वो विद्रोही कार्य पर लिप्त थे, जिसके कारण कुछ लोगों को बंदी भी बना लिया गया था। ऐसा ही समय चल रहा था कि इस बीच एक अफवाह उड़ी कि पेरिस में सैनिक घुस आए हैं, जिसके कारण तेज़ी से विद्रोह भड़क उठा और जो थर्ड स्टेट के जो लोग थे, कुल सोलह हज़ार लोग स्वयंसेवी सैनिक बनकर एक साथ पेरिस के बास्टील किले पर अटैक किए। उस बास्टील का जो किला था वह राजा का प्रतीक था, उसे ध्वस्त कर दिया गया और उसके सारे हथियार लूट लिए गए और जो उसमें बंदी कैदी थे उन्हें भी छुड़ाया गया। अब राजा समझ चुका था कि स्थिति में सुधार नहीं होना है, अतः जो थर्ड स्टेट की मांग थी उसने मान ली। थर्ड स्टेट अपने आप को नेशनल असेंबली घोषित कर चुका था, अतः उसने नेशनल असेंबली को भी मान्यता दे दी और इस नेशनल असेंबली के मान्यता के बाद राजा की शक्तियाँ कम हो गई। तो बच्चों, यही से लोकतंत्र की पहली शुरुआत थी। अब इसके बाद जो शासन था वह कार्यपालिका, विधायिका तथा न्यायपालिका में विभाजित हुआ। धीरे धीरे राजा की शक्तियाँ कम हुई और जो नेशनल असेंबली था उसका एक गुट था, जैकोबियंस गुट, उसने कुछ समय बाद राजा को ही दोषी करार दे उसे ही मृत्युदंड दिलवा दिया। जब राजा ही मर गया उसके बाद अब राजतंत्र पूरी तरीके से खत्म। तो फ्रांस के राज्य में पहली लोकतंत्र यहीं से स्थापना हुई। अब जब जो नेशनल असेंबली थी, वह पुनः बैठक लेती है और बैठक लेने के बाद जो नेशनल असेंबली के सदस्य थे, अब वो राज्य कर रहे थे और लंबी बहस करने के बाद फ्रांस के उपनिवेशों में रहने वाली जनता तथा फ्रांस की जनता, फ्रांस ने कई राज्यों पर अपना अधिकार कर रखा था तो वो जो राज्य और देश थे वो फ्रांस के औपनिवेशिक राज्य थे। जैसे कि भारत इंग्लैंड का औपनिवेशिक राज्य था, उसी प्रकार फ्रांस के भी कुछ औपनिवेशिक राज्य थे और वहाँ भी विभिन्न प्रकार के दास और विदेशी लोग रहते थे। तो इस नेशनल असेंबली ने फ्रांस समेत फ्रांस के उपनिवेशों में रहने वाली जनता को मौलिक अधिकार दिए तथा अफ्रीकी देशों से लाए गए जो गुलाम थे, जो दास प्रथा से पीड़ित थे, उन सभी को सन सत्रह सौ चौरानबे में, इस डेट को आप याद रखिएगा क्योंकि ये सत्रह सौ चौरानबे का जो डेट है यही दास प्रथा की मुक्ति का दिन था। तो सन सत्रह सौ चौरानबे में दास मुक्ति कानून पारित किया गया और उन सभी दासों को मुक्त किया गया। अब वो कार्य तो करते थे किंतु वो दास नहीं थे। लेकिन इस मुक्ति कानून के 10 वर्ष पश्चात फ्रांस की गद्दी पर सन 1804 में नेपोलियन बोनापार्ट बैठा और ये जो नेपोलियन बोनापार्ट था इसने पुनः दास प्रथा चालू करने की इजाज़त दे दी। तो इस प्रकार कुछ समय तक पुनः दास प्रथा स्टार्ट हो गया था, लेकिन फ्रांस में पूर्ण रूप से सन 1848 में इस प्रथा का उन्मूलन किया गया। उस समय क्योंकि ये दास पढ़े लिखे नहीं होते थे, इन्हें शिक्षा का अधिकार नहीं था, लेकिन जब ये दास प्रथा से मुक्त हुए सन 1848 में, तब इनमें बहुत खुशी थी और ये अपनी खुशियों को जाहिर करने के लिए कुछ संकेतों का प्रयोग करते थे। तो बच्चों, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये संकेत। जैसे पहला है टूटी हुई जंजीर, चित्र में आपको टूटी हुई जंजीर दिख रही है। तो ये संकेत होता था कि दासों को, क्योंकि ये दासों को बांधने के लिए इन जंजीरों का प्रयोग होता था, तो टूटी हुई हथकड़ी उनकी आज़ादी का प्रतीक था। उसके अलावा जो लाल फ्राइजियन टोपी पहना करते थे, जो मुक्त दास थे वो लाल रंग की एक टोपी पहना करते थे, तो ये लाल टोपी का अर्थ भी होता था कि अब वो मुक्त हैं। फिर नीला सफ़ेद लाल रंग फ्रांस का राष्ट्रीय रंग है और इसके साथ ये जो महिला बैठी हुई है वह फ्रांस की प्रतीक थी। इसके अलावा ये पंखों या डैनों वाली जो स्त्री दिख रही है, यह कानून का मानवीय रूप थी। हमारे भारत में भी एक स्त्री है जो आंखों में पट्टी बांधे हुए रहती है और हाथ में तराजू लिए हुए है, तो वह हमारे भारत के कानून का मानवीय रूप है। उसी प्रकार ये पंखों वाली जो महिला है वह फ्रांस के कानून का मानवीय रूप है। और इसके अलावा एक और चिन्ह प्रदर्शित किया जाता था, विधि पट। तो इस विधि पट में यह एक श्याम पट की तरह होता था और उसमें कुछ लिखा होता था। इस विधि पट में लिखा होता था कि कानून सबके लिए समान है और कानून के सामने सब बराबर हैं। तो इस प्रकार से दासों को स्वतंत्रता मिली फ्रांस में। अब अमेरिका में कब मिली? तो बच्चों, फ्रांस में दास प्रथा उन्मूलन के बाद अमेरिका में दास प्रथा को सन 1865 में समाप्त किया गया तथा इसे अमेरिका के सोलहवें राष्ट्रपति अब्राहिम लिंकन के द्वारा समाप्त किया गया। अब आते हैं भारत की ओर। भारत में भी दास प्रथा प्रचलित थी, तो इसे समाप्त करने का श्रेय ब्रिटिश भारत के आ, सर विलियम बेंटिक को जाता है। सर विलियम बेंटिक उस समय यहाँ के गवर्नर जनरल थे और हमारे एक महान समाज सुधारक राजा राम मोहन राय का भी इसमें विशेष योगदान था। राजा राम मोहन राय जी के द्वारा सती प्रथा का भी उन्मूलन किया गया था। सती प्रथा भी स्वतंत्रता के हनन और जीने के अधिकार का ही हनन का एक रूप था। सती प्रथा में जो महिलाएं विधवा हो जाती थी उन्हें उनके पति के चिता के साथ ही जिंदा जला दिया जाता था। तो इस प्रकार इन कुप्रथाओं का अठारहवीं और उन्नीसवीं सदी के प्रारंभ तक अंत हुआ और सभी को स्वतंत्रता और जीने का अधिकार मिला। फिर इसके बाद अब हम आते हैं आगे। इसके बाद हम आते हैं कि समानता का अधिकार किस प्रकार मिला। अभी मैंने आपको ये बताया कि सन 1865 में अमेरिका से दास प्रथा का उन्मूलन हो चुका था। दास प्रथा का उन्मूलन हुआ तथा स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त हुआ। अब इस स्वतंत्रता के अधिकार के बावजूद भी दासों को समानता का अधिकार नहीं था, उनके साथ भेदभाव किया जाता था। अमेरिका जैसा राज्य भी जो कि सन 1776 में आज़ाद हो चुका था, उसने अपने नागरिकों के लिए बहुत सारे अधिकार भी प्रदान किए, किंतु वहाँ पर रहने वाले जो श्वेत लोग होते थे, जो गोरे लोग होते थे, वे अश्वेतों से भेदभावपूर्ण व्यवहार करते थे। अमेरिका के संविधान में आज़ादी के तुरंत बाद ही अपने नागरिकों को कई अधिकार दिए गए, लेकिन महिलाओं और अश्वेतों को नागरिक अधिकार हासिल करने के लिए लगातार संघर्ष करना पड़ा। ये नागरिक अधिकार, जिन्हें हम सिविल राइट्स भी कहते हैं, उन्हें सन 1920 में मिला। श्वेत महिलाओं को ये मताधिकार सन 1920 में दिया गया, जबकि अमेरिका 4 जुलाई सन 1776 में ही आज़ाद हो चुका था, अर्थात लगभग 150 साल बाद उन्हें मताधिकार प्राप्त हुआ। लेकिन अब तक अश्वेतों एवं अमेरिका के मूल निवासियों, जिन्हें रेड इंडियन कहा जाता था, की स्थिति दयनीय थी। अमेरिका में सिर्फ अपने अश्वेत रंग और अलग नस्ल का होने के कारण उनसे भेदभाव किया जाता था। उन्हें किसी सार्वजनिक बस, गाड़ी, रेस्टोरेंट, मनोरंजन के स्थान जैसे सिनेमा घर इत्यादि में बराबरी से बैठने का अधिकार नहीं था। और क्योंकि जो काले अफ्रीकी लोग थे, जिन्हें हम अश्वेत कह रहे हैं, और जो गोरे लोग थे वो बराबरी से बात नहीं कर सकते थे। उन्हें खाने पीने, मनोरंजन के सार्वजनिक स्थानों पर समान अवसर प्राप्त नहीं थे। सन 1956 में अमेरिका की एक अश्वेत महिला, जिसका नाम रोज़ा पार्क था, आप फोटो में देख सकते हैं रोज़ा पार्क, वह बस अपने ऑफिस जाने के लिए बस में सफ़र कर रही थी, लेकिन उस बस में उसके साथ भेदभावपूर्ण व्यवहार हुआ, जिसका उसने विरोध किया। इसके कारण उसे जेल में डाल दिया गया। इसकी खबर अमेरिका के अश्वेतों को हुई और उन्होंने एक आंदोलन खड़ा कर दिया और जिसका नेतृत्व रोज़ा पार्क की अपनी सीट न छोड़ने पर गिरफ्तारी की गई। इससे आक्रोशित अश्वेतों ने मार्टिन लूथर किंग जूनियर, जी हाँ बच्चों, मार्टिन लूथर किंग जूनियर, ये आ, अमेरिका के एक मानव अधिकार कार्यकर्ता थे और एक मार्टिन लूथर की जो आप पहले अध्ययन कर चुके हो वह एक दार्शनिक थे। तो इन दोनों में अंतर है। तो मार्टिन लूथर किंग जूनियर के नेतृत्व में एक आंदोलन खड़ा किया गया जिसमें सिविल राइट्स अर्थात नागरिक अधिकार आंदोलन के नाम से जाना जाता है। मार्टिन लूथर किंग जो थे उन्हें अमेरिका का गांधी कहा जाता है। इन्होंने शांतिपूर्ण अहिंसक तरीके से पूरे एक साल तक सार्वजनिक बसों का बहिष्कार किया। ये गांधी जी के अनुयायी थे और बसों का बहिष्कार करने के साथ-साथ ये ऑफिस या इन्हें किसी किसी भी कार्य से जाना होता था तो ये सब अश्वेतों को पैदल जाने की सलाह देते थे।
उन्होंने विभिन्न स्थानों पर धरने दिए तथा लगातार प्रदर्शन किया। उनके प्रदर्शनों तथा दबाव की वजह से सन 1964 में अमेरिकी सरकार को सिविल राइट्स लागू करना पड़ा, अर्थात समानता का अधिकार लागू करना पड़ा। तो आपने स्वतंत्रता का अधिकार जो फ्रांस की सन सत्रह सौ नवासी की घटना थी, पहली बार प्राप्त हुआ था, और जो समानता का अधिकार है वह किसी राज्य में पहली बार कब प्राप्त हुआ? सन 1964 में। तो इस डेट को भी आप बच्चों ध्यान रखेंगे। तो सन 1964 में अमेरिकी सरकार को अपने सभी नागरिकों को वयस्क मताधिकार प्रदान करना पड़ा। इससे पहले तक केवल कुछ पुरुषों को ही अधिकार था। उसके बाद 1920 में केवल श्वेत महिलाओं को ही ये अधिकार प्राप्त था। सन 1964 के बाद सभी श्वेत और अश्वेत जो वयस्क वहाँ के पुरुष महिलाएं होते थे, अब वो सब वोट देने के हकदार थे। जबकि हमारे भारत में हम क्या सोचते हैं कि ये तो हमारा शुरुआत से ही अधिकार रहा है, किंतु ऐसा नहीं है बच्चों। इन अधिकारों को प्राप्त करने के लिए बहुत अधिक संघर्ष करना पड़ा, बहुत लड़ाइयाँ लड़नी पड़ी, तब जाकर आज हमें समानता का अधिकार प्राप्त है। अब हम मार्टिन लूथर किंग के बारे में थोड़ा सा जानकारी लेते हैं। जो मार्टिन लूथर किंग थे वे अपने समय के समाज सुधारक थे, मानव अधिकार कार्यकर्ता थे। मार्टिन लूथर किंग ने अवज्ञा आंदोलन किया और हमारे भारत में अवज्ञा आंदोलन के कौन अग्रणी नेता थे? महात्मा गांधी। जी हाँ बच्चों, उन्हीं सभी महात्मा गांधी के आदर्शों पर ही चलकर इन्होंने समानता का अधिकार प्राप्त किया, इसीलिए उन्हें अमेरिका का गांधी कहा जाता है। तो मार्टिन लूथर किंग ने अवज्ञा आंदोलन किया, अर्थात वो शांति से सरकार के द्वारा दिए गए आदेशों का विरोध करते थे और लंबी पदयात्रा तथा प्रदर्शन की सीधी कार्यवाहियों से अश्वेतों के लिए सामान्य अधिकार हासिल करने के लिए उन्होंने प्रयास किया। उन्होंने सिविल राइट्स के आंदोलन के तहत 28 अगस्त सन उन्नीस को वाशिंगटन डीसी में लिंकन स्मारक के नीचे लगभग दो लाख पचास हजार लोगों के बीच एक बहुत ही भावनात्मक भाषण दिया। इस भाषण को किसी भी मानव अधिकार कार्यकर्ता के द्वारा दिया जाने वाला सबसे प्रभावशाली भाषणों में से एक कहा जाता है। इस भाषण के कुछ अंश इस प्रकार हैं।
मैं आपके साथ इस अभियान में शामिल होते हुए गर्व और खुशी महसूस कर रहा हूँ, जिसे इतिहास में एक महान ऐतिहासिक अभियान के रूप में याद किया जाएगा। लगभग सौ वर्ष पहले एक अमेरिकी, जिसकी परछाई में हम खड़े हैं, ने अश्वेतों की मुक्ति की घोषणा के पत्र में हस्ताक्षर किए थे। इस आदेश से लाखों अश्वेत नागरिकों को आशा की किरण दिखाई दी थी कि हम भी सुखद और सम्मानपूर्वक जीवन जी सकेंगे। यह महान आदेश हम अश्वेतों के लिए लंबी और अंधेरी रात के बाद चमक, चमकती सुबह के समान था, लेकिन हमें लगा कि हम अन्याय के लपटों में झुलसने के बाद न्याय की ठंडक और चांदनी को हासिल कर पाएँगे। लेकिन इस महान आदेश के आज सौ वर्ष बीतने के बाद भी अश्वेत आज भी स्वतंत्र नहीं है। सौ वर्ष बाद भी अश्वेतों का जीवन तरह तरह के प्रतिबंधों के घावों की वजह से निशक्त है। हम आज भी अलगाव का जीवन जीने के लिए अभिशप्त हैं। हमारा जीवन अभी भी भेदभाव की जंजीरों से जकड़ा हुआ है। सौ वर्ष बाद भी अश्वेत अमेरिकी समाज के एक अंधेरे कोने में दबे हुए हैं और हम अपने आप को अपने ही देश में निर्वासितों की तरह महसूस करते हैं। इसलिए हम आज यहाँ अपनी शर्मनाक स्थिति को नाटकीय अभिनय के द्वारा सबके सामने पेश करने इकट्ठे हुए हैं। मेरा एक स्वप्न है, यह ऐसा स्वप्न है जो कि स्वतंत्र, समृद्ध और प्रगतिशील अमेरिका के स्वप्न से जुड़ा हुआ है। मेरा यह स्वप्न है, एक दिन यह देश अपने स्वार्थों से ऊपर उठेगा और अमेरिकी होने का वास्तविक अर्थ समझेगा। हम इस सत्य को, जो कि स्वयं सिद्ध है, पूरी मजबूती के साथ स्वीकार करते हैं कि सभी लोगों को बराबरी से बनाया गया है, सभी लोग बराबर हैं। मेरा यह स्वप्न है कि एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन मेरे चारों बच्चे अपने रंग या चमड़ी से नहीं बल्कि अपने बल्कि अपने चरित्र से जाने जाएँगे। मेरा यह स्वप्न है कि एक दिन अलबामा में छोटे छोटे अश्वेत लड़के लड़कियाँ अपने जैसे श्वेत बच्चों से भाइयों और बहनों की तरह हाथ मिलाएँगे और साथ मिलकर खेलेंगे। मेरा यह स्वप्न है कि एक दिन ऐसा होगा जिस दिन ईश्वर के सभी बच्चे आज़ादी के गीतों को नए अर्थों के साथ गाएँगे। इस इस प्रकार उनका यह एक बहुत ही भावनात्मक भाषण रहा। इस आंदोलन के पश्चात अमेरिका ने सिविल राइट लागू किया, जिससे सभी नागरिकों को समानता का अधिकार प्राप्त हुआ और सन अठारह में ही मार्टिन लूथर किंग को नोबेल प्राइज़ दिया गया और यह नोबेल प्राइज़ उन्हें शांति के लिए प्रदान किया गया था।
भारत में महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा समानता के अधिकार के लिए विशेष लड़ाई लड़ी गई। महात्मा गांधी जी ने हरिजनों के उद्धार के लिए बहुत अधिक प्रयास किया और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद आज यहाँ भी समानता का अधिकार लागू है।